नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। आप सभी लोग जानते हैं कि बसंथ पंचमी आने वाली है, एक बहुत बड़ा दिन आने वाला है, पर दोस्तों, उससे पहले बसंथ पंचमी के पहले बसंथ सोमवार भी पढ़ रहा है, मतलब कि भगवान शिव जी का सबसे प्रिय दिन पढ़ रहा है, अब दोस्तों, प्रवान शिव जी से पूर्ण करवाने के लिए या अपने किसी भी प्रकार की दुख और समस्याओं को अपने जीवन से दूर करने के लिए तो दोस्तों आप लोगों के पास एक बहुत बड़ा और अच्छा मौका है जो कि 12 फरवरी का है जिस दिन पढ़ रहा है बसंत सोमवार और यह दिन बहुत ही ज्यादा बड़ा और खास है क्योंकि बसंत पंचमी के पहले वाला जो सोमवार है इसकी बहुत ही बड़ी महत्वता है तो आप लोगों को इस बसंत सोमवार के दिन मतलब 12 फरवरी के दिन यह पांच दीपक वाला उपाय जरूर करना चाहिए जिस उपाय को करने से आपके जीवन की सारी दुख और परेशानियां भी दूर होंगी यदी यदी आप अपनी मनो कामना के लिए ये वाला उपाय करेंगे तो वह आपकी मनो कामना भी पूर्ण होगी साथ ही में अपने घर परिवार की सुख और शांती के लिए ये वाला उपाय करेंगे तो वो भी आप लोगों को जरूर हो जाएगी तो दोस्तों इस उपाये को सबसे पहली बात आप लोगों को अच्छे से समझना है क्योंकि भाई ऐसे खास दिन बार बार तो आते नहीं बसंथ पंचमी के पहले पढ़ने वाला बसंथ सोमवार से बार बार तो आता नहीं तो इसलिए आप लोग इस उपाय को अच्छे से समझ लेना, उसके पश्चात जरूर करना तो दोस्तों सीधी सी बात है, पांच दीपक वाला उपाय है तो ही पांच दीपक वाले उपाय को करने में हमें थोड़ी बातें भी समझनी होंगी जैसे कि ये पांच दीपक हमें कैसे बनाने है दीपक वाले उपाय किस को करना है, किस समय करना है जो दीपक है वो मिट्टी के होंगे, आठे के होंगे ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि हमें उपाय में समझने वाली है ठीक है? तो इसी लिए आप लोग इस उपाय को अच्छे से समझें और जरूर करें ताकि आप लोगों की जो भी मनो कामना हो वो जरूर पूर्ण हो तो सबसे पहली बात दोस्तों हम आपको ये बताते हैं कि ये वाला उपाय किसको करना है तो सबसे पहली बात दोस्तों, घर की जो माताएं बहने होती हैं, वही इस उपाए को खास रूप से करें क्योंकि घर की जो बहने होती है, वो कौन होती है, घर की लक्ष्मी होती है यदि किसी कारणवश घर में माताएं बहने उपस्थितना हो तो भाई घर की घर के जो बड़े सदस्य हो भाई वह भी इस उपाई को कर सकते हैं यदि माताएं बहने उपस्थितना हो तो दोस्तों, अब हम समझते हैं कि इस उपाई को आपको किस समय करना है तो देखिए दीपक वाला जो भी उपाय होते हैं या दीपक वाले जितने भी उपाय होते हैं वह हमेशा शाम के समय प्रदोशकाल में या रात के समय किये जाते हैं तो यह वाला जो पांच दीपक वाला उपाय है यह भी आपको बसंत सोमवार के दिन मतलब 12 फरवरी के दिन शाम के समय प्रदोशकाल में ही करना है अब प्रदोशकाल कब से कब तक होता है यह भी आप लोग जान लीजिए तो देखिए प्रदोशकाल का जो समय होता है वो शाम के 6 बजे से लेकर 7 बजे तक होता है मतलब आठ बजे तक भी कर सकते हो, आठ बजे के पश्चात मत करना, वो फिर ज्यादा देर हो जाती है, तो वह आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है, कि शाम के समय प्रदोशकाल में आप लोगों को ये वाला उपाय करना है, या साथ तीस बजे तक भी आप लोग इस उपाय को पूरा कर सकते हो, है तो दोस्तों, अब यहाँ पर आपको ये बात समझ आ गई, अब बात करते हैं, हम इस उपाय की, तो दोस्तों, पांच दीपक वाला उपाय है, तो सीधी सी बात है, कि पांच दीपक वाला उपाय है, तो पांच पा दीपक, तो यहाँ पर हमे तैयार करने ही पड़ेंगे अब ये पांच दीपक हमें कैसे तैयार करने हैं उसमें सबसे बड़ा प्रश्ण अब यही निकल कर आएगा कि भाई पांच दीपक जो हम तैयार कर रहे हैं वो किस चीज के होंगे क्या वो पांच दीपक आठे के होंगे तो आपको नए दीपक लेने पड़ेंगे, पुराने दीपक नहीं ले सकते, है ना, और नए दीपक सभी लोगों के पास उपस्थित नहीं हो सकते, तो इससे सबसे अच्छी बात यही है, कि हम जो पांच दीपक ले रहे हैं, वो आठे के लिए है, ना, अब आठे के भी जो भी मतमात्र साधा आठा लेना, उसमें पानी मिलाकर उसको गूंद लेना, है ना, गूंदने के पश्चाथ, आठा गूंदने के पश्चाथ, आपको क्या करना है, कि जो दीपक आप बनाओगे, वो पांच दीपक बनाओगे, और कैसे बनाओगे, मीडियम साइज के दीपक बनाओगे है ना ज्यादा छोटे बनाओगे ना ज्यादा बड़े बनाओगे है ना तो इस प्रकार से आपको उस आटे से पांच दीपक बढ़िया आपने तयार कर लेने हैं पांच दीपक जैसे ही आप लोग तयार कर लेते हो तो इन पांच दीपक आपको कहां पर रखना है इन पांच दीपों को आप अपनी किसी भी एक प्लेट या पूजन वाली थाली में आप लोगों को रखना है है ना जैसे ही आपके पांच दीपक तयार हो जाएं वैसे ही आप लोगों को एक-एक करके पांचों दीपक अपनी किसी भी प्लेट या ठाली में रख लेने हैं क्योंकि आप पांच सो दीपक को एक साथ हात में पकड़ कर तो कहीं लेकर नहीं जा सकते हैं, है ना, तो इसलिए भाई, आप लोग कोई भी पूजन की थाली लेना, या अलग से कोई थाली लेना, या कटोरी ले लेना, जिसमें आप ये पाँचों दीपक बन जाए हैं ना, तो वहाँ पाँचों दीपक अपनी उस पूजन वाली थाली में जमा कर अच्छे से रख लेना अब पाँच आठे की दीपक तो हमने तयार कर ली है अब इसमें बात ही मतलब बात आती है कि इसमें हम बात ही कौन सी रखेंगे तो ये बात आप लोग पहले से ही जानते हो कि भगवान शिवजी के उपाईयों में या भगवान शिव जी के लिए हमेशा हम कौन सी बाती का प्रयोग करते है हमेशा हम गोल बाती का प्रयोग करते है तो इस वाले उपाए में इस पांच दीपक वाले उपाए में इन पांचों दीपकों के अंदर आप लोगों को एक एक गोल बाती रखनी है अब यहाँ पर भी एक बात निकल कर आती है कि जो गोल बाती है क्या वो हम बाजार से लाई हुई मतलब बाती रखें या हम घर पे बनाई हुई बाती रखें तो देखो जब भी आप कोई उपाय करते हो तो उसमें यदि आप आप अपने बने हाथों से बनी हुई कोई सामगरी मतलब रखते हो मतलब अपने हाथों से बनाए हुए परिश्रम से किये हुए कोई भी सामगरी उपाय में प्रयोग करते हो तो भगवान इससे ज्यादा प्रसन्न होते है आपके घर में रुई है तो भई आप अपने हाथों से गोल बत्ती बनाओ कितनी बनाओगे पाँच गोल बत्ती बनाओ है ना बाजार की भी ले सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पर यदि आप अपने हाथों से बत्ती को बना कर उपाय करोगे तो भगवान बहुत जल्दी प्रसन्न होंगे है ना, तो आपके घर में यदि रूई रखी हो तो भाई अपने हाथों से पाँच गोल बत्ती बनाना और एक-एक गोल बत्ती इन पाँचों दीप के अंदर एक-एक करके रख देना है ना पाँच गोल बत्ती बनानी है आप लोग को इस बात का भी ध्यान रखना तो पाँचों गोल भी, मतलब पाँच गोल भी एक-एक दीपक के अंदर आप लोग रख देना उसके पश्चात में दोस्तों बात आती है कि इन पाँच दीपक के अंदर हमें डालना क्या चीज है क्या चीज डालेंगे जिससे ये दीपक हमें जो हज लेंगे है ना तो दोस्तों हम आपको यहां पर बता दे खास रूप से और मुख्य रूप से आप लोगों को इन पाँचों दीपकों के अंदर गोल बाती तो आपने रखी ली है पर इसके अंदर जो आप चीज डालोगे वो डालोगे शुद्ध देसी गाए का घी है न क्योंकि शुद्ध देसी गाए का जो घी होता है वो भगवान शिवजी को बहुत प्रिय होता है और इसी से भगवान शिवजी के लिए हम दीपक यहां पर जलाते हैं तो आप लोगों को जो है शुद्ध देसी गाय का घी लाना है हम शुद्ध देसी गाय का घी क्यों बोल रहे हैं क्योंकि कई सारे लोग ये समझेंगे कि भाई घी बोला है तो भाई वो बाजार वाला मिलावटी जो ही होता है वो उपाय में प्रयोग कर लेंगे। यदि आप लोग बाजार वाला मिलावटी ही प्रयोग में ले लोगे, तो भाई उपाय फिर सही तरीके से काम नहीं करेगा। इसलिए हम हमेशा कहते हैं, भाई आप लोग जो भी उपाय कर रहे हो, उस उपाय को करते समय हमेशा शुद्ध देशिका का घी अपने पास में रखो। आपका वो उपाय सही तरीके से काम ही नहीं करेगा। तो इसलिए शुद्ध देशिका का घी आपके घर में हमेशा होना चाहिए, कहीं से ढूंड कर लाओ, कैसे भी लाओ, पर थोड़ा सा अपने घर में हमेशा रखा करो, क्योंकि वही आपकी बरकत भी बना कर रखता है। तो भाई थोड़ा सा शुद्ध देशी गाय का घी इन पांचों दीप के अंदर आपको डाल लेना है, ना पांचों दीपकों के अंदर शुद्ध देशी गाय का घी डालने के पश्चात, अब आपके ये पांचों दीपक बिलकुल बनकर तयार हो जाते हैं, है ना। तो द बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है ठीक है जैसे कि शाम के समय प्रदोशकाल में आप लोग ये वाला उपाय करने वाले हो तो आधे से एक घंटे पहले आप इन पांच दीपक को बना कर तैयार करके रख लेना ताकि आप लोग उपाय को बिलकुल आराम से और पूरे मन और पूरे भाव से कर सको है ना तो भाई माताएं बहने इस उपाय को खास रूप से ध्यान से सुने क्योंकि वे यदि इस उपाय को करेंगी तो भाई बहुत ज्यादा फल आप लोगों को मिलेगा और भगवान शिवजी आपकी मनों का आमना भी बहुत जल्दी ही पूर करेंगे तो दोस्तों आपके पांचों दीपक तो तयार हो गए हैं अब दोस्तों यहाँ पर एक बात और सुन लीजिए कि ये पांचों दीपक हम जहां जहां पर भी रखने वाले हैं क्योंकि पांच दीपक एक जगह पर रखने के लिए नहीं बनाएं जो ये पांच दीप ये सीधी सी बात है, पांच दीपक बनाए तो पांच अलग अलग जगहों पर ही रखा आएंगे, तो दोस्तों जहां जहां पर भी ये पांच दीपक आएंगे, वहां वहां पर आप कोशिश करना कि जिस जगह पर ये दीपक रखा जाएंगे, उस जगह पर पहले या तो उसके उपर चावल के दाने या फूल की पंखोडी के उपर फिर ये दीपक रखना है इस बात का भी आप लोग ध्यान रखना है ना तो आप लोगों को ये चीज़ भी अपने साथ में जरूर रख लेनी है जब आप उपाय को करने के लिए अपने घर से निकलो इसी के साथ में दोस्तों अब आप लोगों को अपने घर से जो हैं माचिस भी अपनी लेकर जानी है ऐसा ना सोचें कि जहां पर हम ये दीपक जलाने वाले हैं वहीं से हम किसी से माचिस ले लेंगे यदि आप ऐसा करते हैं जैसे कि आप मंदिर में भी ये दीपक जला रहे हैं और मंदिर की भी माचिस ले रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखना वो माचिस जिस भी व्यक्ति की होगी आपके इस उपाय को करने का फ़ल उस व्यक्ति को भी चला जाएगा इसलिए यदि आप चाहते हो कि भी आपके इस उपाय को करने का फल पूरा ही आपको मिले तो वहां उस स्थान पर आप लोग को अपनी ही माचिस अपने ही घर से लेकर जानी है इस बात का आप लोग खास रूप से ध्यान रखना है तो यह थी आज की विशेश जानकारी उम्मीद है यह जानकारी आपके काम आएगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दीजिए और रोजाना नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद